What's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज की इस video में ऐसा एक लोन एप्लीकेशन लेके आ गया हूँ जिस लोन एप्लीकेशन से आपको लोन मिलेगा। अगर आपका CIBIL SCORE बहुत ख़राब है, बहुत कम है, तो भी आपको लोन मिल जाएगा। और गाइज इस लोन एप्लीकेशन से आप लोन लेते हो और नहीं चुकाते हो फिर भी कुछ नहीं होगा, आपके सिबिल को भी कुछ नहीं होगा और बाकी कोई भी दिक्कत आने वाला नहीं है। ना ही आपके यहाँ कोई पुलिस आएगी, ना ही रिकवरी एजेंट आएगा, ना ही कुछ भी होने वाला है। इस एप्लीकेशन से लोन लेके आप नहीं भी चुकाते हो तो भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये एक नया फेक लोन एप्लीकेशन है। और जिसको जिसको फेक लोन एप्लीकेशन से लोन लेना है वो इस video को पूरा देखना, क्योंकि इस एप्लीकेशन से अगर आप लोन लेते हो और आप नहीं देते हो तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, वो पैसा आपका हो गया। क्योंकि गाइज ये फेक लोन एप्लीकेशन वाले बहुत सारे लोगों को लूटे हैं, बहुत सारे लोगों को हरास किए हैं, परेशान किए हैं। तो अगर आप भी किसी भी फेक लोन एप्लीकेशन से परेशान हुए हो, पाँच हज़ार का लोन लेके पचास हज़ार दिए हो, तो आप आराम से इस फेक लोन एप्लीकेशन से लोन लेके अपना थोड़ा बहुत पैसा रिकवर कर सकते हो। अगर आपको कोई भी फेक लोन एप्लीकेशन पहले का परेशान किया है तो इस video को पूरा आखिरी तक देखना, एंड तक देखना। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। video अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। साथ में गाइज लोन लीजिएगा तो अगर आप किसी NBFC registered loan application से लोन लेते हो तब चुका सकते हो, तभी लोन के लिए अप्लाई करना। इस लोन एप्लीकेशन का तो नहीं भी दोगे तो कुछ नहीं होने वाला, ये तो फेक है। बाकी कोई इमरजेंसी होगा तभी आप किसी एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई किया करिए। चलिए अब मैं आपको सीधे लेके चलता हूँ प्ले स्टोर पे, दिखाता हूँ इस फेक लोन एप्लीकेशन का रिव्यू करके। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। सो गाइस सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए इस एप्लीकेशन का रिलीज़ डेट, यहाँ पे 22 नवंबर 2023, 22 नवंबर 2023 को ये एप्लीकेशन रिलीज़ हुआ है। काफ़ी ज़्यादा नया लोन एप्लीकेशन है और बिल्कुल ही फेक लोन एप्लीकेशन है। मतलब इस एप्लीकेशन से अगर आप लोन लेते हो तो फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के, फर्जी कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के लोन लेना, क्योंकि ये अपना लोन रिकवर सिर्फ एक तरीके से कर सकते हैं। आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करेंगे, गाली देंगे, खूब फालतू फालतू बात बोलेंगे और आपको डरा के पाँच हज़ार का लोन दे देंगे और आपसे पचास हज़ार ले लेंगे। तो आप पहले ही फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के अगर लोन लोगे तो ईजिली आपको लोन मिल जाएगा इस लोन एप्लीकेशन से। बताऊँगा कैसे लेना है। ओके, तो चलिए पहले मैं आपको बता देता हूँ। इस एप्लीकेशन को लूट सकते हो, जितना लूट सकते हो उतना ऐसे एप्लीकेशन को लूटा करो, क्योंकि ये लोग पहले का बहुत सारे लोगों को लूटे हैं। Fake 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 contact list मतलब बना के आप लोग अगर लोन लेते हो तो कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन अगर अगर गलती से भी आपका रियल कॉन्टैक्ट लिस्ट इनके पास चला गया तो आपकी ज़िंदगी को झंड कर देंगे भाई, बहुत परेशान करते हैं। ठीक है, तो पहले इसके बारे में जान लेते हैं। गाइस अगर आप किसी फेक लोन एप्लीकेशन से कभी का लोन लिए हो, आपको ठगा गया है फेक लोन एप्लीकेशन की तरफ से, तो आप इस एप्लीकेशन से ईजिली लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। जो लोग कभी किसी फेक लोन एप्लीकेशन से लोन नहीं लिए हैं वो लोग ट्राई ना करें गाइस, क्योंकि देखो जब आपके साथ कोई गलत किया नहीं तो आप उसके साथ क्यों गलत करोगे। बाकी गाइस यहाँ पे देख लीजिए, ये एप्लीकेशन आपके कम सिबिल, ख़राब सिबिल पे भी लोन देता है। ठीक है, लाइन ऑफ क्रेडिट यहाँ पे देख लीजिए, इन्होंने एग्जांपल देके समझाया है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको 6000 से लेके छत्तीस हज़ार रुपये तक का लाइन ऑफ क्रेडिट मिल सकता है।
ठीक है। और यहाँ पे maximum annual percentage interest rate 18.25% है और टेन्योर 120 दिन का बनेगा, जो कि बिल्कुल झूठ है। सिर्फ आपको 7 दिन का लोन ये एप्लीकेशन देंगे, ठीक है, 7 दिन का लोन देंगे, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट हैक कर लेंगे। अब गाइज इनको तो नहीं पता कि आप फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के लोन ले रहे हो, लेकिन अगर जो लोग रियल कॉन्टैक्ट लिस्ट अपना दे देते हैं उनको इसके बारे में नहीं पता है और ये इसको मतलब इस एप्लीकेशन को रियल समझ के लोन ले लेते हैं, तो भाई वो तो फिर फंस जाते हैं। फिर वो 7 दिन का इनको यहाँ पे 2 महीने का लोन बताएगा, देगा इनको 7 दिन का लोन, कॉन्टैक्ट लिस्ट हैक कर लेगा, 5000 का लोन देके बोलेगा हमको 50,000 दो, और रोज़ का पेनाल्टी लगाएगा 500, 600, 700, इनफैक्ट एक एक हज़ार भी ये सब पेनाल्टी लगाते हैं। यहाँ पे ये सब झूठ मूठ का एग्जांपल देके समझाए हैं कि अगर आपको इतने का लोन मिलेगा तो इतने दिन के लिए मिलेगा, इतना प्रोसेसिंग फ़ीस लगेगा, इतना जीएसटी लगेगा, इतना आपके बैंक में डिसबर्स किया जाएगा, ये सब कुछ झूठ मूठ का ये लोग बताए हैं। अब यहाँ पे नीचे देखिए, आपको मिनिमम लोन 1500 मिल सकता है, मैक्सिमम 1,20,000। मिनिमम लोन 1500, मैक्सिमम 1,20,000, जो कि गाइस बिल्कुल फेक है। आपको 5000 से ऊपर का ये एप्लीकेशन लोन देगा ही नहीं। मिनिमम आपका टेन्योर 91 डेज और मैक्सिमम यहाँ पे 365 डेज, जो कि बिल्कुल झूठ है, सिर्फ 7 दिन का लोन देगा। और यहाँ पे maximum annual percentage interest rate 18.25% मैं आपको पहले ही बताया, ठीक है। 18% जीएसटी यहाँ पे लगेगा। ये गाइस बहुत झूठ बोल रहे हैं, कोई भी आपको ये 1,20,000 तक का लोन नहीं देंगे, 5,000 10,000 का लोन देंगे, आप चुका दोगे तो 10-20 हज़ार का लोन दे देंगे, थोड़ा बढ़ा देंगे, लेकिन इतना ज़्यादा लोन नहीं देने वाले हैं। टेन्योर बिल्कुल गाइस 91 डेज मिनिमम और मैक्सिमम 365 डेज, लेकिन गाइस 7 दिन के ऊपर का लोन ही नहीं देंगे, बहुत देंगे तो 15 दिन का। ये सिर्फ आपको अपने झांसे में फंसाने के लिए कि आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट वगैरह का परमिशन दे दो और आपको ये थोड़ा बहुत लोन देके आपसे अच्छा खासा पैसा वसूल सकें आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट हैक करके। लेकिन अगर आप फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के लोन लेते हो तो कोई गाइज आपका कुछ कर ही नहीं पाएगा, क्योंकि वो तो फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट रहेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे देख लीजिए गाइस, तो यहाँ पे लिखा हुआ है 18 साल आपका उम्र होना चाहिए, आधार कार्ड पैन कार्ड आपके पास होनी चाहिए, ना कोई बैंक स्टेटमेंट चाहिए, ना ही कोई सैलरी स्लिप चाहिए, ठीक है। यहाँ पे गाइज ऐप परमिशन की बात करते हैं तो यहाँ पे देख लीजिए camera, contacts, location, phone, SMS, other सबका परमिशन ले रहा है। आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट का मेनली यहाँ पे देख लीजिए परमिशन ले रहा है, तो भाई आपकी बैंड बजाने वाला है अगर आप लोन नहीं चुकाओगे तो। लेकिन आप क्या करना, आप फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के सेव कर लेना अपने फ़ोन में। आप फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट कैसे बनाते हैं तो गाइज मैं आपको बता देता हूँ। आपके फ़ोन में जो भी रियल नंबर है ना, जो भी आप किसी किसी अपने दोस्त यार, मम्मी पापा, भाई बहन सबका नंबर तो सेव करके रखे ही होगे, तो उन सभी नंबर में आखिरी का या फिर बीच का दो दो नंबर आप चेंज कर देना। जैसे आखिरी में 91 है तो आप 82 कर दो, किसी में 82 है तो आप उसको 91 कर दो, मतलब अलग अलग पूरा स्टार्टिंग का नंबर बिल्कुल नहीं चेंज करना है, लास्ट या फिर बीच का दो नंबर आपको बदल देना है। ओके, इस तरीके से उन्हीं सभी नंबर को आप दोबारा सेव करना किसी और फ़ोन में जिससे आपको लोन लेना है। मैं तो यही बोलूँगा आप किसी दूसरे मोबाइल में ये सब नंबर सेव करके लोन लेना ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो।
आपका जो रियल नंबर है, रियल कॉन्टैक्ट लिस्ट है, वो भी आपके दूसरे फ़ोन में सेव रहे और आप इससे लोन ले लो। तो आप क्या करना, एक एक दो दो अक्षर बदल देना और देन वो कॉन्टैक्ट लिस्ट सेव करना, फिर लोन के लिए अप्लाई करना। अगर आप स्टार्टिंग का नंबर बदलते हो तो गाइस फिर वो कॉन्टैक्ट लिस्ट ये लोग देख लेते हैं, क्योंकि ज़्यादातर कंपनियों में स्टार्टिंग का नंबर कुछ सेलेक्टेड नंबर होते हैं, सिर्फ वही होते हैं। आप मान लीजिए सेवन सेवन कर दिए स्टार्टिंग में ही, तो गाइस सेवन सेवन किसी का नंबर होता है स्टार्टिंग में, सेवन सेवन नहीं होता है ना, तो आखिरी का बदलना। ओके, आखिरी में सेवन सेवन करो या एट एट करो या कुछ भी करो, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। ओके, बाकी बस जीरो जीरो मत करना आखिरी में, बीच में कर सकते हो, लेकिन आखिरी में भी, आखिरी में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है गाइस। तो ऐसे आप फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हो। ये एक बिल्कुल फेक लोन एप्लीकेशन है, इसका नाम मैं आपको बता देता हूँ, इसका नाम है cash box line of credit. ठीक है, cash box line of credit 4.0 की रेटिंग है, 100 के प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 4.0 की रेटिंग है जो कि बिल्कुल पेड रेटिंग है, 100 के प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। यहाँ से नीचे से सी ऑल रिव्यूज़ करके आप रिव्यूज़ पढ़ लेना, लेकिन सी ऑल रिव्यूज़ करना, फिर जाना क्रिटिकल रिव्यूज़ में। यहाँ पे देख लो कितना गंदा गंदा इसको मतलब सब लिखे हैं, यहाँ पे देख लीजिए सब कितना बेकार बेकार लिखे हैं। और यहाँ पे साफ साफ लोग लिखे भी हैं कि देखो यहाँ पे सिर्फ 7 दिन का लोन मिलता है। ओके, फिर यहाँ पे नीचे देख लीजिए किसी को 4300 का लोन, ठीक है, कम ही कम लोन मिलता है गाइस। तो यहाँ पे आप ऐसे करके देख सकते हो, किसी को 3000 का लोन, किसी को 1800 का loan directly to my bank account without my permission. Guys यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये सिर्फ चेक कर रहे थे अपनी एलिजिबिलिटी और डायरेक्टली इनसे बिना इनका परमिशन लिए यहाँ पे 1800 रुपये इनके बैंक में भेज दिया जाता है और उसके बाद से 3000 रुपये इनको भरना पड़ जाता है। Okay, don't apply for loan, what a fraud app, यहाँ पे साफ साफ ये लिखे हुए हैं गाइस, देख लीजिए आप, देख लीजिए साफ साफ लिखा हुआ है, मतलब बिल्कुल फेक लोन एप्लीकेशन है। सो गाइस अगर आपको लोन चाहिए तो फर्जी कॉन्टैक्ट लिस्ट बना के आप इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हो। यही था आज के इस वीडियो में, आई होप गाइस आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।